Welcome, sarkari syllabus में आपका बहुत बहुत स्वागत है और ये वीडियो बेहद खास है। इस वीडियो में एक हम Career के बारे में चर्चा करेंगे कि पशु चिकित्सा अधिकारी कैसे बनते हैं और इसके लिए क्या डिग्री, क्या एजुकेशन की ज़रूरत होती है, सारी चीज़ें हम देखने वाले हैं। वीडियो को थोड़ा कॉम्पैक्ट करेंगे, कम शब्दों में बड़ी बात कहने की कोशिश करते हैं। देखिए, पशु चिकित्सा अधिकारी के लिए सबसे एक नंबर की जो बात है, जो ज़रूरी है आपके अंदर होनी चाहिए कि सबसे पहले आपके पास में होना चाहिए पशुओं से प्यार। ठीक है, पशुओं का मतलब जो एनिमल्स हो गए। अगर आपको नहीं लगता, आप किसी जानवर को देखते हो, मान लीजिए भैंस बकरी या जो भी है, आपको कुत्ते को देखकर हैरानी हो जाती है, भैंसों को देख के हैरानी हो जाती है, गायों को देख के हैरानी हो जाती है, आप उनके पास नहीं भटकना चाहते हो, तो कभी इस क्षेत्र में Career मत बनाना, ठीक है, वरना ज़िंदगी भर पछताओगे। ठीक है, तो ये बात सबसे मोस्ट इंपॉर्टेंट होती है अगर आपको इस क्षेत्र में जाना है, क्योंकि बाकी जो फील्ड है, अगर मान लीजिए किसी को कंप्यूटर का काम आता है, थोड़ा बहुत उसे लगता है ठीक है कोई बात नहीं है, तो वो कंप्यूटर वाला बंदा किसी दूसरे काम में भी जा सकता है, किसी दूसरी चीज़ में भी जो है ना क्लर्क की नौकरी कर सकता है या असिस्टेंट बन सकता है, पर्सनल असिस्टेंट बन सकता है। लेकिन अगर जिसको ये काम पसंद है नहीं तो वो गया तो उसकी गड़बड़ी है। ठीक है, तो ये बात ध्यान रखिएगा। सबसे पहला बात तो इसमें आपका इंटरेस्ट होना चाहिए। ठीक है, अब देखिए दूसरी बात कि आपको एजुकेशन कैसी चाहिए। देखिए, कक्षा बारह में जिसे आप टेंथ प्लस टू कहते हो, तो टेंथ प्लस टू आपने बायो से की हो, ठीक है, मतलब बायोलॉजी जिसे जीव विज्ञान कहते हो, आपने टेंथ प्लस टू बायो से की हो। फिर इसके बाद में आपको अंडर ग्रेजुएशन जिसे आप यूजी कहते हो करनी पड़ेगी। ठीक है, और वो जो प्रोग्राम होता है उसके बारे में थोड़ा सा मैं आपको और बता देता हूँ। Bachelor degree in veterinary science and animal husbandry आपको करनी पड़ेगी। और ये जो डिग्री होती है बच्चों, ये साढ़े पाँच साल की होती है, पाँच सही एक बटा दो साल की होती है। तो एक अच्छा समय आपको इसमें देना पड़ेगा और इसमें बहुत कुछ आपको सीखना पड़ेगा। ऐसा नहीं कि कुछ दवाएँ सीख ली या कुछ कारीगरी आपने सीख ली और आप जो है ना, तो इसमें आपके लिए सीखने का बहुत कुछ है आपके पास में। ठीक है, तो आपको जैसे कि इंसान है, उसके शरीर में हड्डियाँ, उसका लीवर, उसकी आँख, उसकी नाक, कान होती है, ऐसे ही सारी चीज़ें मोस्टली जो है ना, सारी चीज़ें ही हर एक जानवर में होती है, चाहे छोटा सा जानवर क्यों ना हो, चाहे बड़ा सा जानवर क्यों, चाहे एक हाथी हो, चाहे एक दूसरी छिपकली वगैरह हो। ठीक है, तो कुछ ना कुछ जो है ना ये चीज़ें डिफ़र करती हैं। तो आपके पास सीखने के बहुत सारे हैं। अब देखो, कोई इंसान है मान लीजिए, ठीक है, कोई ह्यूमन बीइंग है, तो सारे इंसान सेम से ही होंगे, सबके दो हाथ, किसी के थोड़ा सा गड़बड़ हो जाता है जुड़े हुए कहीं कुछ, लेकिन मोस्टली सबका सेम ही होता है, ऐसे ही स्ट्रक्चर होता है। लेकिन in the field of animal husbandry आप जाते हो तो इसमें आपको वैरायटीज़ मिलती हैं। देखिए, एक जानवर दूसरे जानवर से कितना भिन्न होता है, मान लीजिए हाथी, बैल, बकरी सब अलग अलग प्रजाति के, तो काइंड्स ऑफ, तो मतलब इसमें आपके पास अपॉर्चुनिटी तो बहुत ज़्यादा है।
आजकल देख रहे हैं कि लोगों का पशुओं के प्रति प्यार भी काफ़ी ज़्यादा बढ़ रहा है। कोई अपने यहाँ घर में कुत्ता पालना चाह रहा है, कोई हाँ डॉगी, कोई कैट पालता है, ठीक है, और कोई अन्य जानवर भी पालता है। आपने देखा होगा कि मुर्गी फार्म जिसे कहते हो, पोल्ट्री फार्म, तो उसका कई सारा प्रचलन है। हर लोग अंडे मोस्टली जो है ना आजकल मोस्टली चीज़ों में इस्तेमाल होते हैं। पिग फार्म वगैरह हो गए आपके, ठीक है, और आपकी जो मुर्गी फार्म वगैरह हो गए, तो ये भी आपकी जो है ना अच्छी संख्या में खुल रहे हैं। तो इसलिए इन डॉक्टर्स की भी आपकी संख्या बढ़ रही है, मतलब पशु चिकित्सा अधिकारियों की भी संख्या बढ़ रही है। अब देखिए दो, ये तो मैंने आपको ग्रेजुएशन के बारे में बता दिया। साढ़े पाँच साल की जब आप ग्रेजुएशन कर लेंगे फिर आप जो है ना प्राइवेट सेक्टर और गवर्नमेंट सेक्टर दोनों में से ज्वाइन कर सकते हैं। अब देखिए सबसे पहले गवर्नमेंट की बात कर लेते हैं। अगर आप गवर्नमेंट सेक्टर ज्वाइन करना चाहते हो दो रास्ते हैं। एक तो यूपीएससी के थ्रू। यूपीएससी क्या होता है? संघ लोक सेवा आयोग, जो केंद्र सरकार का ये एक आयोग है और इसमें ए क्लास के अफसर की भर्ती होती है, पशु चिकित्सा अधिकारी की भर्ती होती है। समय समय पर ये वैकेंसी आती रहती है। पिछली साल 2019 की बात करूं तो मई में वैकेंसी आई थी 190 डॉक्टर्स की, पशु चिकित्सा अधिकारी की, Veterinary Officer की, यूपीएससी के थ्रू। ये मैंडेटरी नहीं है, ज़रूरी नहीं कि हर साल ऐसी वैकेंसी आए, लेकिन समय समय पर ये वैकेंसियाँ आती रहती हैं। तो एक अच्छा आपको इसमें Career ऑप्शंस मिल सकता था। पे लेवल टेन के वेतन से शुरुआत होती है आपकी और ग्रुप ए के आप अफसर बनाए जाते हैं, ठीक है। दूसरा एक तो ये केंद्र सरकार की बात होगी, राज्य सरकार भी होती है, जैसे कि मान लीजिए यूपी सरकार हो गई, यूपीपीएससी के थ्रू इसकी भर्ती करती है, या जैसे लेटेस्ट वैकेंसी आई, जैसे कल ही वैकेंसी आई आपकी राजस्थान सरकार की आई है, तो राजस्थान जो आपकी पीएससी होती है, आरपीएससी है, तो इसमें वैकेंसी आई है टोटल 900 डॉक्टर्स की, 900 वेटनरी ऑफिसर्स की वैकेंसी आ रखी है। तो समय समय पर जो राज्य सरकारें होती हैं वो भी भर्ती करती रहती हैं और इनमें भी आपको एक बेहतरीन Career ऑप्शन आपको मिलता है। ये भी ग्रुप ए की जॉब होती है, आपकी जो पेमेंट है पैंसठ हज़ार प्लस रुपये पर मंथ के हिसाब से आपकी सैलरी की शुरुआत होगी। तो इस तरह आप सरकारी क्षेत्र में जा सकते हो। अब देखिए सरकारी क्षेत्र के अलावा भी आप प्राइवेट सेक्टर में भी काफ़ी जा सकते हो, प्राइवेट सेक्टर में भी। अब देखिए कई सारे मैंने जैसे आपको ऊपर बताया कि मुर्गी फार्म आपके खुल गए हैं, ठीक है, कई सारे जो है ना दूध का डेयरी फार्म जिसे आप कह सकते हो, ठीक है, क्योंकि अंग्रेज़ों ने चाय की लत लगाई है तो दूध कोई पिए ना पिए चाय ज़रूर पिएगा, ठीक है। अगर कोई चाय पिएगा तो बिना दूध के चाय नहीं बनती है। तो मतलब इसका आजीवन आपके जो है ना फ्यूचर में भी इसका आपके पास स्कोप रहने वाला है, क्योंकि दूध होगा तो भैंसें होंगी, भैंसें होंगी तो वही बीमार पड़ेंगी। तो मतलब कि कोई अन्य क्षेत्र मान लीजिए, मान लीजिए जैसे कि गाय भी है आपकी, कोई दूसरा पशुपालन जैसे घोड़े में, तो घोड़े का भी, भी एक अच्छा होता है व्यापार, कई सारे लोग घुड़सवारी करते हैं तो उनके लिए भी देख रेख के लिए जो अस्तबल होता है तो अस्तबल में भी आप एक जॉब वगैरह आपको ये सब चीज़ें मिल सकती हैं। तो प्राइवेट सेक्टर भी आपके लिए खुला हुआ है। और देखिए इसमें थोड़ा सा कंपटीशन अभी कम है, अभी कम है, क्योंकि बहुत सारे लोग दिखी दिखाई चीज़ों पर चलना चाहते हैं। उन्हें क्योंकि पसंद नहीं कि भाई मुझे ये चीज़, उन्हें ये पता नहीं कि मुझे ये चीज़ पसंद है या मुझे ये चीज़ नहीं पसंद है। तो सब क्यों लत लग लग गई, मान लीजिए कि एसएससी करेंगे तो सब एसएससी की तैयारी कर रहे हैं, सबको पता लग गया कि यूपीएससी बहुत बढ़िया नौकरी होती है, सब आईएएस बनने के पीछे भाग रहे हैं या पीसीएस आईपीएस जो भी हैं। तो आप अपना टैलेंट पहचानो, अगर आपका मन है, अगर आपको लगता है कि इसमें हम कुछ अच्छा कर सकते हैं, जानवरों से आपको प्यार है, थोड़ा सा अच्छा लगता है, तो आप इस फील्ड में अपना एक बेहतरीन Career बना सकते हो, सरकारी as well as private sector जो भी आपका मर्जी हो आप उसमें बना सकते हो। और एक टाइम इंटरवल पर वैकेंसियाँ वगैरह आती रहती हैं। तो उम्मीद करता हूँ छोटी सी जानकारी आपको पसंद आई होगी। पसंद आई हो तो इसे लाइक कीजिए, दोस्तों के साथ में शेयर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। हम आपसे मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए वंदे मातरम।